दोस्तों, हमारे आजकल के रहन सहन और खान पान के चलते पाचन तंत्र संबंधी विकार जैसे गैस, एसिडिटी, कब्ज की समस्या, अपच, खाया पिया शरीर पर ना लगना या फिर पेट में हमेशा दर्द का बने रहना, सोजन का बने रहना, खून की कमी, सामान्य कमजोरी, बहुत अधिक थकान का बने रहना, साथ ही साथ कमज़ोर लीवर और भूख की कमी जैसी बहुत सी समस्याएं लगभग हर किसी के जीवन में परेशानी का कारण बनी हुई है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको आपकी इन सभी समस्याओं का स्थायी समाधान अर्थात श्री वैद्यनाथ आयुर्वेदिक भवन द्वारा निर्मित आयुर्वेदिक औषधि पंचासव के विषय में विस्तार से जानकारी लेकर आया हूँ। तो बिना देर किए जानते हैं वैद्यनाथ पंचासव के प्रमुख घटक द्रव्य, लाभ, प्रयोग विधि व सावधानियों के बारे में पूर्ण विस्तार के साथ। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। वैद्यनाथ पंचासव, जैसे इसके नाम से ही आप समझ पा रहे हैं, यह पांच प्रकार के आसव अरिष्ट के संयोग से तैयार हुई औषधि है। चलिए जानते हैं कि आखिर कौन-कौन से हैं वो आसव अरिष्ट और क्या कुछ उनके लाभ हैं। पहले आसव अरिष्ट का नाम है द्राक्षासव। इसके विषय में मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूँ। बहुत ही उत्तम शारीरिक बल, शक्ति में वृद्धि करने वाला, विशेष तौर पर थकान, पाचन तंत्र संबंधी कमजोरियों को दूर करने वाला। यह एक ऐसी आयुर्वेदिक औषध है जो इन सभी समस्याओं के साथ साथ आपकी खून की कमी, भूख की कमी, इन समस्याओं को भी दूर करने में सहायता प्रदान करती है। बहुत ही उत्तम और बहुत ही शीघ्र इसके लाभ प्राप्त होते हैं। दूसरे आसव अरिष्ट का नाम है lohasava. विशेष तौर पर शरीर में रक्त की कमी, लीवर से संबंधित कमजोरी को दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ शारीरिक बल में अद्भुत रूप से वृद्धि करने का भी यह कार्य करती है। तीसरे आसव अरिष्ट का नाम है कुमारी आसव। विशेष तौर पर लीवर व पाचन तंत्र संबंधी विकारों को दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ शरीर की अतिरिक्त ऊष्मा, विशेष तौर पर आंतों व मूत्र व संस्थान, जिसे आप में से बहुत सारे लोग आम भाषा में मैदे मसाने की गर्मी कहते हैं, उससे भी छुटकारा दिलाने का यह कार्य करती है। इसके अलावा पेट में मौजूद, आंतों में मौजूद सूजन को भी कम करने का यह कार्य करती है। चौथे आसव अरिष्ट का नाम है dashmularishta. जी हाँ, शरीर के किसी भी अंग में मौजूद सूजन को दूर करने में यह विशेष लाभ प्रदान करती है। वात रोगों में परम हितकारी, भूख को बढ़ाने वाली, शारीरिक रूप से बल व चुस्ती फुर्ती में वृद्धि करने वाली यह एक उत्तम औषध है। विशेष, जी हाँ, विशेष तौर पर महिलाओं के लिए परम हितकारी औषध मैं इसे कहना चाहूँगा। प्रसूता महिलाओं में इससे अच्छी औषध शायद ही और कोई होगी। अब बात करते हैं पांचवें आसव अरिष्ट की और उसका नाम है balarishta. पाचन तंत्र संबंधी समस्याओं को दूर करने के साथ साथ जोड़ों का दर्द, हाथ पैरों में सुन्नपन आदि समस्याओं को भी यह दूर करने का कार्य करता है और यह औषध भी शरीर के अन्य अंगों में मौजूद सूजन को कम करने में सहायता प्रदान करती है। तो इस प्रकार इन पांचों औषधियों के संयोग से तैयार बैद्यनाथ पंचासव यह सभी लाभ आपको प्रदान करने का कार्य करता है। तो कुल मिलाकर पाचन तंत्र संबंधी किसी भी प्रकार के विकार, पेट में दर्द, सूजन की शिकायत का बने रहना, हमेशा गैस, एसिडिटी, खट्टी डकारें या फिर बहुत अधिक गैस पाद के माध्यम से निकलना, भूख की कमी, खाया पिया शरीर पर ना लगना, शरीर में खून का ना बनना, हमेशा कमजोरी, थकान का बने रहना जैसी सभी समस्याओं में यह औषधि बहुत ही उत्तम, बहुत ही लाभदायक परिणाम दर्शाती है। जहाँ तक बात है इसकी प्रयोग विधि की, तो दो से चार चम्मच की मात्रा में दिन में दो से तीन बार तक इसका प्रयोग भोजन के पश्चात बराबर मात्रा में पानी मिलाकर करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं इस औषधि को प्रयोग करते समय बरते जाने वाली सावधानियों के बारे में। यूँ तो इस औषध का कोई भी ज्ञात साइड इफ़ेक्ट नहीं है और यह औषधि ओवर द काउंटर बिकने वाली औषधियों में से एक है, परंतु फिर भी यदि आप चाहते हैं कि इस औषध का सर्वश्रेष्ठ लाभ आपको प्राप्त हो और किसी भी प्रकार के दुष्प्रभाव का आपको सामना ना करना पड़े, तो एक बार किसी अच्छे आयुर्वेदिक चिकित्सक का परामर्श अवश्य लें। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव, अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आज्ञा चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।